पांच फलों से आपको उच रक्चप को स्वाबविक रूप से प्रबंदित करने में मदद मिल सकती है एक स्वस्थ जीवन शैली बनाए रखने और नियमेत रूप से व्यायाम करते हुए जीवन शैली की बीमारियों को जांचने के कुछ प्रात्मिक तरीके होते हैं कुछ आहार परिवर्तन होते हैं जो उच रक्चप वाले मरीजियों की स्थिती बहतर धंग से प्रबंदित कर सकते हैं वैश्विक स्वास्थय और पोशन सरकित में उच रक्चप या उच रक्चप चिंदा का सबसे बड़ा कारण है डबलू एचो के अनुसार उच रक्चप दुनिया में को मौतों के करीब 12.8 प्रतिशत होने का कारण बनता है बाकि की रक्च की सामान्य सीमा सिस्टोलिक दबाव के लिए सोरिन 140 mm dm और ड्वी स्टोलिक दबाव के लिए 70 mmhg के बीच आप पाजाता है एक वैक्टि को उच रक्चप कहा जाता है जब रक्चप की सीमा उप्यूक्त सीमा से अधिक हो जाती है कुछ रक्चाप यदि उपचार न छोड़ा जाता है तो स्ट्रोक या दिल का दोरा पड़ सकता है और सबसे खराब मामलों में मृत्यू भी पैदा होती है जबकि एक स्वस्त जीवन शैली को बनाये रखना और नियमित रूप से व्यायाम करना जीवन शैली की बीमारियों को जांचने के कुछ प्रात्मिक तरीके हैं कुछ आहार में बदलाव भी हैं जो उच रक्चाप वाले मरीजों की स्थिती बहतर ढंग से प्रबंदित कर सकते हैं उच रक्चाप वाले रोगियों को अपने आहार का अतिरिक ध्यान रखना चाहिए बहुत अधिक सोडियम सेव के कारण दबाव बढ़ सकता है उच बीपी रोगियों को अतिरिक तली हुई खाद्य प्यदार्थों या ट्रांस वर्सा से भारी हुई खाद्य प्यदार्थों से साफ होना चाहिए तो यह क्या है कि किसी को उच्छाल से रोका जाना चाहिए फलों पर लोड हो रहा है चापके स्तर को स्वाबहएक रूप से मदद कर सकते हैं सोडियम में केले बहुत कम होते हैं और बहुत समरिद्ध पोटेशियम जो आपके उच रख्चाप के स्तरों के लिए एक जीट-जीट संयोजन होता है आप उन्हें अकेला कर सकते हैं या इसे अपने अनाज केक, रोटी, सेंट्विच और मिल्क शेक में जोड सकते हैं आवकाडोस भी अपने बढ़ते रख्चाप के स्तर के लिए चमतकार कर सकते हैं एवकाडोस ओलेएक एसिट के साथ पैक किया जाता है जो उच रख्चाप और कॉलेस्टरॉल के स्तर को कम कर सकता है आविकाडोस भी पोटेशियम और फॉलिट में सम्रिद हैं जिन में से दोनों हृदय के लिए अच्छे हैं एक एंटी ओक्सिदेंट खजाना ट्रव एवोकाडोस विटिमिन ने के बिये एंडी और फाइबर में भारी हुई हैं गर्मियों में पसंदीता तर्बूज में ट्रू लाइन नामा के केमनो एसिड होता है जो रक्चाप को काम करने के लिए सिड हो गया है तर्बूज के दिल के अनुकूल फाइबर लाइकोपेन विटिमिन ने और पोटेशियम हैं आप उन्हें सलाद में जोड सकते हैं और उन्हीं चिकनियों में मिला सकते हैं तर्बूज के बीजप्तिदी कॉष्टिक सुपफूद हैं बीजोट नाइट्रेट्स में समरिद है नाइट्रेट्स रक्त वाहिकाओं को आराम करने और रक्त के प्रवाह को बहतर बनाने में मदद करते हैं बीजोट का रस कुछ ही घंटों में सिस्टल रक्त चाप को कम करनी के लिए माना जाता है तंगसी, सिट्रुस, स्वाद और कई एंटियोक्सिडेंट के साथ पेक्ट संत्रे आपके रक्त के दबाव को भी कम करने में मदद कर सकते हैं यह फल रिदे स्वस्थ तंतूओं और विटिमिन सी में उच्च है, रस के उपर पूरे फल रखने की सलाह दी जाती है यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप स्वस्थ तंतूओं पर नहीं खोना चाहते हैं तो आप किसका इंपजार कर रहे हैं अपने आहार में इंफलों को शामिल तरें और स्वयम के लिए परिवर्थना देखें